अब खबर है तोशाम से, कॉंग्रेस एता किरन चौधरी ने प्रदेश सरकार पर तोशाम ख्षेतर के साथ पानी के मामले में भेदभाव करने का रोप जड़ा है और कहा है कि सरकार की ये दोगली नीती जिनता बरदाश्ट नहीं करेगी पूर्वमंत्री किरन चौधरी ने कहा कि तोशाम ख्षेतर के साथ पानी को लेकर भीदभाव सहन नहीं किया जाएगा इतना ही नहीं किरन चौधरी ने दुरां बीजेपी सरकार पर लोगों को बार्टनी का भी आरोप लगाया और कहा कि सरकार की ये दोगली नीती जनता बरदाश्ट नहीं करेगी उन्होंने कहा कि सरकार नहरों के अंतिम छोड तक पानी पहुचाने का दावा करते हुए नहीं ठकती लेकिन हकीकत कुछ और ही है गाउ बागनबाला, डाड़म, सरल, छपार, खरकड़ी, सहीत दो दरजन गाउ में किरन चौधरी ने जनसभाएं की और सरकार पर किसारों की पीट पर छूरा घोपनी का भी आरोप लगाया देखिए बीजेपी सरकारें जो हैं उनका काम केवल एक है कि बाटो और काटो, बाटे जाओ और काटे जाओ, हमारा जो नहरी पानी है, नहरी पानी हमारा काट के ले जाया जा रहा है, कहीं और और इसकी अवाज जो है, जो है, जो है, हम उठाएंगे, क्योंकि पानी के पीने का समान बटवारा होना चाहिए नहरी पानी का समान बठवारा जब तक नहीं है सरकार करेगी जब तक ये हमारे साथ जो है बहुत ये दो बात अगर इस तरह की बात होगी तो लोग जो है इसको बरदाश्ट हो ना करें किरण ने कहा कि सरकार आवारा पशू को लेकर भी बड़े-बड़े तावे करती है लेकिन ये पशू किसानों के लिए आपत बने हुए है पशू कई जगह पर किसानों की पसल को बरबाद कर रहे हैं वारा पशू का जो परकौफ हो रहा है हरे गाओं के अंदर ये सरकार को इसके ओपर ध्यान देना चाहिए कि सरकार को जो है ये गाओं वाले जो है अपनी बाड़ी तो बनाके जो है उनको डाट लेंगे लेकिन खाने पीने का फिर साधन जो है वो सारह सरकार को देना चीए जो सरकार नहीं कर रही है अब गाओंवाले कितने दिन के कितने हैं पैसे कटे कर करके इनको खिलाएंगे हालात यह हो रहे हैं कि रात भर रखवाली करते हैं और यह भी नहीं पता चलता रात को कौन मार जाए क्या हो जाए तो वही किरन चौधरी ने सरकार की नीतियों को लेकर सवाल उठाए और कहा कि सरकार की ये दोगली नीतियां जनता परदाश नहीं करेगी देखना होगा किरन की इन बातू का जनता पर कितना असर होगा तो शाम से अनुपम शर्मा के रेपोर्ट खबरे अभीता